हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू रोसन के क्लास यूटीव चैनल आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस करेंट अफ़ेर की वीडियो में हम देखेंगे 27 मही 2021 के टॉप 10 ट्रेंडिंग करेंट अफ़ेर के कोस्चन और उनके साथ उसके इस्टा फैक्ट्स भी देखेंगे तो अगर आप लोग को वीडियो देखने के बाद आप लोग को वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और डेली बेसिस पे डेली में मौर्णिंग में 5 बजे आप लोग के लिए टॉप 10 ट्रेंडिंग करेंट अफ़ेर की वीडियो अपलोड कर दूँगा उसके लिए आप लोग कुछ नहीं करना है सिर्फ सब्सक्राइब बटन पे नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन आ रहा है रोसन की क्लास यूडियो चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखना है जिससे मैं मौर्णिंग में जो भी वीडियो अपलोड करता हूँ एक जैक पांच बजे के आसपास आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुच जाए और आप उसको देखके डेली बेसिस पर अपने आपको अपडेट करते रहें अब चलते हैं दोस्तों देर नहीं करते हैं यानि कि यहां पर देखिए जो अभी तक चटिस गड़ के मुखे नाइधिस थे ठीक है उनका नाम था पी आर राम किशन नायर राम चंदर मेनन कितना लंबा नाम है आप ध्यान से देखिएगा पी आर यानि कि पी आर का भी कुछ फुल फार्म होगा राम किशन नायर राम चंदर मेनन ठीक है इनके जगह पे आप कौन बनेगे नयाय मुर्ति प्रसांद कुमार मिस्रा हाल ही में किसे CBI के नए निदेशक के रूप में निउक्त किया गया है तो सुबोध कुमार जैसवाल जी है इनको CBI के निदेशक के रूप में निदेशक के रूप में निदेशक किये गया है महाराष्ट कैडर के 1985 बैच की अधिकारी वर्तमान में किंद्री औध्योगी की सुरच्छाबल यानि की CISF के महानी देशक की रूप में ये कारे रत थे बहुत कुमार जया सवाल के बारे में पूछ सकता है कि CBI के जो निदेशक बने हैं इसके पहले वो कहां पर कारे रत थे तो CISF के महानी देशक थे ये CBI का Full Formal Central Bureau of Investigation इस्थाफना एक अप्रैल 1963 को की गई थी मुख्याले नई दिल्ले में हैं और किसके अंतरगत आता है किस मंतराले के कार्मिक लोग सिकायत और पेंशन मंतराले के अंतरगत आता है ये CISF के बारे में देखा जाए तो CISF का Full Formal Central Industrial Security Force आपने देखा होगा मेट्रो में अगर कही गए हैं या फिर किसी भी अयर्पोर्ट पे गए हैं तो वहां की जो सेक्योर्टी होती है वो CISF के लोग करते हैं तो यहाँ पर इंडस्ट्रियल जो सेक्योर्टी होती है वो Central Industrial Security Force करती है इस्थापना 10 मार्च 1907 को ही थी मुख्याले नए दिल्ली में ही है और ग्री मंतराले के अंतरगता आता है जो ग्री मंतरी हमारे प्रजेंट टाइम में अमिश्जाज ही है तीसा प्रसन है किस बैंक ने अपने NRI ग्रहक वर्ग को ऑनलाइन खाता खोलने की सुविधा देने वाला पहला Small Finance Bank बन गया है तो इस बैंक का नाम है Equitas Small Finance Bank याद रखेगा नाम Equitas Small Finance Bank है यह Small Finance Bank छेतर में टाइम जोन की आधार पर Virtual Relationship Manager रखने वाला एक मातर बैंक बन गया ह खाता खोलने के लिए की जो आनलाइन प्रक्रिया है वो स्मार्ट फोन या फिर इंटरनेट से जुड़े कम्प्यूटर के मातर हम से की जा सकती है Equitas Small Finance Bank की स्थापना हुई है 2016 में मुख्याले चेन नहीं में है और MD और CEO है प्रज़न टाइम में Equitas Small Finance Bank के वसुदेवन पी एन ठीक है बढ़ते हैं चोथे question की तरब चोथा प्रस्न है यहाँ पर देखिये का ध्यान से चोथा प्रस्न है सतत्विकास के लिए सिच्छा पर 2021 यूनेश को विसु सम्मेलन में School of Hope and Empowerment S.H.E. के सुभारम की घोषणा किसने की है तो टाटा कमनिकेसन ने यहाँ पर इसकी घोषणा की है एक बहु मीडिया बहु हितकारी हित धारक प्रभाव संचार पहल S.H.E. को दवेदर इंडिया के साथ इसने मिलके तयार किया है यह भारत के छोटे सहरों की महिलाओं को समर्थन देगा तथा उनको सिच्छित करेगा ठीक है दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे की तरफ अगला है कोस्चन पाच्वा Target Olympic Podium Scheme T.O.P.S. Topps का भीबार आपने Topps का नाम सुनागा उसका Full-Farm होता है Target Olympic Podium Scheme के कोर ग्रुप में कितने खिलाडी को सामिल किया गया है तो पाच खिलाडीयों को सामिल किया गया है Topps में Topps के कोर ग्रुप में सामिल खिलाडी है टेनिस खिलाडी अंगिता रहना, रोवर्स अर्जुनलाल, जाट, अर्विंद सिंग और पहलवान सीमा विशला और सुमित मलिक जी यहाँ पे 5 खिलाडी हैं जो की ओलम्पिक के कोर ग्रूप यहाँ पे जो भारत का बनाए गया टार्गेट ओलम्पिक पोडियम स्कीम टॉप मंत्री हैं किरेन रुजूजू याद रखेगा किरेन रिजूजू यह है हमारे युवा और खेल मंत्राले के मंत्री अगली को यहाँ पे अगला प्रस्ण है पुष्टक इंडिया और एसियन जीयो पॉलिक्स द पास्ट प्रेजेंट किसने लिखा है तो नाव रखेगा या जो है अधिक एतिहासिक है मोटे तोर पर उप निवेश्वाद से वैस्वी करण तक के बारे में इसके में दर्साय गया है और दूसरा जो भाग है दो भागों में यह किताब लिखी गई है दूसरा जो भाग है समकाली ने एसिया को दिखाता है अनिमार रूप से चीन और लोगों के साथ विश्चे सुपसे जो भारत के संबन्थ है उसके उपर यह प्रकाश डालता है सीवसंकर मेनन जी ने इस किताब को लिखा याद रखेगा साथमा कोशन है किसे विएना इस्थित इंटरनेशनल नार्कोटिक्स कंट्रोल बोर्ड यानि की आई एनसीवी की अ अध्यच यह भारती राजस सेवा यानि कि सीमा सुल की एक सेवा निवरित अधिकारी है और भारत की पूर्व नार्कोटिक्स कमिस्टन भी यह रह चुकी है जगजीत पवाडिया यह पहली बार है कि जब कोई भारती आईनसीवी का नेत्रित कर रहा है और काफी गर्व की इसका नेत्रित करने जा रही है यानि कि इसके पहले एक महिला आईनसीवी के अध्यच बन चुकी है यह दूसरी महिला है जो आईनसीवी की अध्यच बन रही है जगजीत पवाडिया जी और भारत की पहली महिला है जो आईनसीवी की अध्यच बनी है आईनसीवी की बारे म किसे पंद्रहमी केरल विधानसभा के अध्यच की रूप में चुना गया है तो पंद्रहमी विधानसभा जो केरल की अभी चुना हुआ था उसके अध्यच चुने गया है विधानसभा के M. V. Rajes इनको 140 सदसी विधान सभा में 96 विधायकों का समर्थन प्राप्त हुआ या पलककड जिले के थ्रिथाला निर्वाचन छेदर से चुने गए राजेस का विधान सभा में पहला कारिकाल है यानि कि पहली बार ये जीत के गए हैं और इन्होंने हराया है कंग्रेस के विधायक V.T. बलराम जी को पहली ही बार में ये विधान सभा अध्यश्च पन गया है M. V. Rajes 9. अंतराष्ट्री विध्ति सेवा केंद्र प्राधिकरण I.F.S.C.A. ने अपनी किसकी अध्यश्चता में निवेश कोस पर एक विशेश समित का गठन किया है तो निलेश साहजी है कोटक महिंद्रा Asset Management Company Limited के प्रबंधक निदेशक है यानि की M.D. है समित अंतराष्ट्री विध्ति सेवा केंद्रो I.F.S.C. में ख्याल है Gift City गांधी नगर गुजरात में है बढ़ते हैं आज के 10% की तरफ किस राज सरकार ने अंकुर योजना की सुरुवात किये तो अंकुर योजना की सुरुवात किये मद्र प्रदेश राज सरकार ने काफी अच्छा यहां पर योजना के अंतरगत काफी अच्छे कारे किया जा रहा है अंकुर योजना के तहट नागरिकों को मांसून के दवरान पेड़ लगाने के लिए सम्मानित किया जाएगा तो काफी अच्छी बात है अगर किसी को आप पेड़ लगाने के लिए समानित करते हैं तो काफी ज़्यादा से ज़्यादा लोग आगे आएंगे पेड़ा लगाने के लिए जो की काफी नेचर के लिए काफी अच्छी बात है जो विच रोपड अभियान में भाग लेना चाहते हैं वो वायुदूथ एप है याद रखेगा एप का नाम है वायुदूथ वायुदूथ एप पर अपना पंजीगण कर सकते हैं मुख्यमंत्री हैं यहाँ पे मदर प्रदेश के सिवरा सिंग चोहान जी और राजपाल है आननन निब्यान पतेर जी जो की उतरपिदेश की भी राजपाल हैं अब दोस्तों आज का प्रसं का आपको एंसर देना है हाल ही में किसने मोनाको ग्रैंट प्रिक्स का जो टॉर्नमेंट का विजेता कौन बना है यहाँ पिआपकी आपकी आप्छण है कार्लोस सैंज लेंडो, नौरिस, मैस, वेरश टेपेन और लुईस हेमिलटन आपको सही एंसर से का कमेंड वाक्से बताना है एकर आप लोग को कमेंड इसका एंसर देखना है तो कल वीडियो के लाश्ट में मैं इसका एंसर बताऊंगा जैसे कि आज मैं आप लोगो अब कल के question पूछे के प्रस्ण का answer बताने वाला हूँ कल का प्रस्ण था उटावा किस देश की राजदानी है तो Canada यानि कि Canada की राजदानी है उटावा यहाँ उत्री अमेरिका के एक देश है जिसमें 10 प्रांत और 3 केंदर सासित प्रदेश है Canada महादीप के उत्री भाग में इस्थित है जो Atlantic से प्रसांद महासागर तक और उत्तर के आर्केटिक महासागर तक फैला हुआ है प्रदान मंत्री है कनाडा के जस्टिन टूडरो और मुद्रा है कैनेडियन डॉलर तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही टॉप 10 करेंट अफेर की वीडियो यहाँ पे समाप्त होती है अगर आप लोगों के इस वीडियो की PDF चाहिए तो नीचे description box में मैं लिंक दे दूँ वहाँ से जाके आप download कर सकते हैं और अगर आप लोगो कोई भी इसके अलामा किसी भी topic पे आप लोगो UPTate, SuperTate, Seat, Railway या फिर banking से related किसी भी topic को आपको पढ़ना है तो नीचे comment box में आप comment कर सकते हैं अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को like ज़रूर करिएगा और daily business में morning में top 10 current affair की वीडियो देखने के लिए रोशन की class youtube channel को subscribe करना मत भूलिए जैसे ही subscribe करेंगे एक bell icon आएगा याने की घंटी का निशान आएगा उसको दबा के all notification on कर लीजेगा तो friends मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए आप लोगा बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद वंदे मात्रम